यह वीडियो तो मैं उर्दु में बनाऊंगा इंशाल्ला तो यह का बिल्कुल आखरी कोना है नियॉक स्टेट का जिसको कहते हैं द एंड यह कहलें कि आखरी हद यहां से फिर अट्लांटिक ओशन शुरू होती है पार और अमैं अभी लाइट हास गुपर गया था बहुत ही पतली नेरो सीडियां यह उपर जाने के लिए एक सो सेहती कि मैं समय रहा था 167 मिया शैद 167 हो उपर गया जार मेंगे नहीं थे यह वर्थ एट बहुत इए नरो सीडिय हैं बेरी स्टीफ तो अच्छिली उकथ दो आप से जाके मैंने तस्वीर नी वुड़ा व्यू एन स्टेट्स नजर आते हैं New York Connecticut or I believe yeah not New Hampshire is it New Hampshire probably in states so this is the eastern end of New York at the very end of Long Island train said there's no train train got the last stop have all well it's such a funny name I can't I can't pronounce it so if you come from the train then you have to go very far and then you have to go to Uber or car rent so I have to go with Vidal and I have to go with my children and then from the city from about 3 hours to New York Queens or Long Island border if you are in the border so you can't get it it's like a week in the traffic I'm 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 1780s में यह जाकर के तयार हुआ था यह लाइट हाउस और प्रेसिदेंट जोर्ज वाशिंग्टन ने बनवाया थो रहे हां भी यह लाइट हाथ इस फंक्शनल और मैं समझ जा था कि गवर्मेंट पेस फॉर इस अपरेशन अगर अंदर में लगा हुआ है अगर आप फाइफ थाजन से तें थाजन डॉलर्स दें या अप तो फाइफ थाजन डॉलर्स दें तो आपका नाम जो है वो यहां पे ऐसे डोनर इंग्रेव होता है लाइट हाउस के अंदर प्लेट लगी है उसके ऊपर तो यहां इंडियन ट्राइब्स होती थी इंडियन तो नहीं कहते हैं को नेटिव अमेरिकन्स कहते हैं और वो कब की यहां से एक्टरी जब बिटिश आए थे तो उन्होंने खतम कर दिया था सबों को मार मार के भूंजा बना दिया मगर एन्यूवे उसके बाद जो है हाँ पर कुछ लोग हैं उस ट्राइब के कुछ मर के थे डिजीज वगरा में और अबी जो है उन में से फ्लरिश कर रहे हैं उसकी तो पूरी हिस्टरी है नेटिव अमेरिकन्स की कुलंबस के आने के बाद क्या क्या हुआ वो फूरी हिस्ट्री है तो वह पढ़ने के काबिल है लिए अगर और वेल यह स्टेप्स आ वेरी नारो और अक्सर लोग जो है गिरते हैं चुके यह के बहुत ही नारो है और तर्फिक इस आप कियर फो एक्सिदेंस माइपन यहां पर देखें कि आप स्वाइल एरोजन वगरा भी है और जादा उचा नहीं है अगर वेव जाती है यहां पर श सॉल्ट वाटर फिश अमेरिका में सबसे जादे यहां पाई जाती है इंक्लूरिंग शार्क्स तो शार्क्सर सीन फिशिंग की बोग सब तरफ मौजूद है फोड़ा दूर में हैं मगर हैं और यह के लोग आते हैं फिशिंग करने और सर्फ सर्फर्स के लिए यह बहुत ही यहां पर तो जो लोग शौकीन है शावल के लेकन कम हैर वरी अंड पॉंट लास पॉंट फ्लांग आइलन मॉंटॉक पॉंट पॉंट लाइट हाउसे श्माल थाउन और यहां पर इस्ट हैंटन करके एक ताउन है वहां ही आपको कुछ मिल सकती होटल वगरा भी वहीं पर ह यहां इसरी कर रस्टान्ट है देन थे लाइट है उन्हें एक रफ रह द्याओ सब्सक्ड रस अग्राइब क अद्ट लाइज और भी वहींसारी लाइओ लाइव वहां थे समंदर की अवाज में अपनी अवाज अवाज रख बंद करूं तो पहरी आवाज अब सुन how serene it is subhanuallahu alayhi wa alhamdihi so I bet when the boats and ships go by along the shores the the waves become much higher I see some people up there I think they're tourists I don't know where they're visiting from but yeah I see some people here lots of people all over the place yeah so yeah very pretty indeed yep so these shores are very very far and wide and you can certainly enjoy when you come here look here bedker ke puther pere my family poetry lika raha ya pre-zindagi ka hesab lera raha ya sahab to sab ne lena cha hiya rozanah mohasabah jishko ka te for a change my neye video joh hai urzun mein binahi hai myri video sari english mein hi hooti hai ek to ye ke etne arse amerika wa bahar ke dunia mein rahe ker ke insaan ko angrizi bolni padhti hai adat ho jati hai ek tarah se and dousari ye ke meinne as a psychologist as a psychologist as a professor hemeesha humare jitne bhiya toh clients raha ya yitne students raha sabohu ko angrizi mein padha ya isliye aur phir loogon ke humari jo audience hai woher pecha american flag star and stripes man america's number one country man i'm an american citizen i love my country all those people who love the seas and the shores and nature please come to montauk point for the lighthouse and a very different experience indeed in jimmy batari te actually about uh erosion or kaise hapa erosion soil erosion ko rokte hain uske baare mein bhi tha now i have to take a step up uh go up climb up and then see what what it looks like from the top here haa se dekhiye light house ka nazara pretty pretty indeed aur thoda i zoom out karta ho pretty indeed very nice actually jo side mein building and nenicye mein wak meuseem hai thoda i'm Enfin Jipuri history or tsare uske jow historic chizem woher pere rukhi Taghi whi hai hai toh wode dikhi nay ki chiz hai. Or yaha se ap e dhere dhkhen toh je pass me iuske restaurant hai. Ushan apa turist và arabi hand tatsviriye aamne tata bina rhee hein. मेरे तरह और शौकीन भी हैं यह लग रहे हैं कि बाहर मुलकों से कुछ लोग आ हैं यहां से अब नजारा लीजिए अगर बृतिन अगर आपकी आँख तेज है तो बृतिन इस जिस्ट अक्रॉस का फॉन्ड यॉनाइटिव किंडम और यॉर्पिन कंट्री इस अर्कॉस्ट वह पुड़ी इंडीड और इतफाक से में शौला बढ़ यह अच्छा है कि बस लग रहा है कि बोलता हूं वीडियो बनाता हूं हम जोनी आपको यह नहीं जाईबिए आक्रावी जापनीकि रहा है काफी जापनीज कि आपकर घंड़ी के बिचापनीर में उनु हमारी तरह अमेचरिक प्टरफार जाल में आपकर तूछेश अर्शू सम्झिये के यह थामत्र प्तरा है फ्तर्चर फूड्री नहीं होते य प्रिझर सुदिर ले तdeख मन्या नहाब और मीश और में बूर और फूर प्रॉब यहाब। आभ वे बार इख र्रॉब बीजर ट्रॉज व्र वी बार दॉट इन्यारि यहाब। आवर दिन्स लंग दॉट्व ले नहाब। चली है कि प्रैर्समेन और फ्रीज और ट्यार कि अख़ मैं और कि घर इस और यु कि अर्ट वस कर दो नवल्ट चारी अलावो बैक कि अ